डियर स्टूडेंट्स, चलिए हम लोग क्लास नाइन्थ के नाइन्थ क्लास सीबीएसई से हम लोग NCERT Science को पढ़ते हैं। NCERT के Science बुक को पढ़ते हैं जो नाइन्थ क्लास का है। नाइन्थ क्लास के लिए हम लोग जो Science में पढ़ रहे थे वो मोशन चैप्टर को पढ़ रहे थे। जैसा कि जानते हैं इसमें हम लोग एक्सेलरेशन को पढ़ें, वो क्या होता है, उसके बाद हम लोग क्वेश्चन आंसर को भी किए। चलिए उसके बाद जो हम लोग का टॉपिक है, हम आपको ये बताए थे कि अगले दिन हम लोग ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन को सीखेंगे। तो आइए अब हम लोग टॉपिक बनाते हैं graphical representation, graphical representation, representation, ठीक है, ऑफ मोशन, ऑफ मोशन यानी कि मोशन के ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन को हम लोग पढ़ेंगे। तो मोशन के जो ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन होता है वो कितने तरह के होता है वो हम लोग सीखेंगे। तो सबसे पहले ये ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन क्या होता है, सबसे पहले जो हम ये चीज़ बता रहे हैं आप इसको अच्छे से पेंसिल की सहायता से आप बिल्कुल ग्राफ में नोट कीजिएगा, ठीक है। जो किसको रिप्रेजेंट करेगा, एक मोशन को, यानी कि मोशन में जो हम लोग ग्राफ को रिप्रेजेंट करेंगे वही होता है ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन ऑफ मोशन, ठीक है। और मोशन को जो रिप्रेजेंट करेंगे हम लोग कितने तरीके से हम लोग करेंगे, कितना तरह से ग्राफ बनता है वो हम लोग डिस्कस करेंगे। फिलहाल अब इसका जो, अ, ग्राफ बनता है तो टोटल के, कितना ग्राफ बनता है इसका, टोटल दो ग्राफ मेन ग्राफ बनता है। तो इसके नीचे एरो देंगे, लिखेंगे there are mainly, mainly two types of graphical representation of motion. There are, first arrow में करके लिखिएगा, हम बोल रहे हैं there are two types of graphical representation of motion. पहला होता है, दो तरह का रिप्रेजेंटेशन होता है। पहला का नाम है, देख पा रहे होंगे, distance time graph, distance time, sorry distance time graph, हाँ डिस्टेंस टाइम ग्राफ। और दूसरे का नाम है velocity time graph, velocity time graph. देखिए मेनली अगर ग्राफ को रिप्रेजेंटेशन करने का जो तरीका है या ग्राफ होते हैं वो कितने तरह का होते हैं, मेनली दो तरह का होते हैं, एक का नाम है डिस्टेंस टाइम ग्राफ और एक का नाम है वेलोसिटी टाइम ग्राफ। अब हम लोग जरा बारी बारी से देखेंगे कि डिस्टेंस टाइम ग्राफ क्या होता है और वेलोसिटी टाइम ग्राफ क्या होता है। तो अब हम लोग जो टॉपिक बनाएंगे वो स्पेशल पढ़ेंगे डिस्टेंस टाइम ग्राफ के बारे में। तो अब जो टॉपिक बनाएंगे distance time graph, distance time graph. Distance time graph में हम लोग क्या पढ़ेंगे कि वो ऐसा ग्राफ जो किसके किसके में रहेगा, तो डिस्टेंस और टाइम में रहेगा। अब डिस्टेंस टाइम ग्राफ जो खींचा जाता है इसका भी दो टाइप्स होता है, यानी कि डिस्टेंस टाइम ग्राफ जो खींचते हैं हम लोग वो दो के लिए खींचते हैं, एक नॉन यूनिफॉर्म स्पीड के लिए और एक यूनिफॉर्म स्पीड के लिए। यानी कि distance time graph for uniform speed, uniform speed, ठीक है। और दूसरा डिस्टेंस टाइम किसके लिए, तो इसमें लिखेंगे distance time graph for non uniform, non uniform speed, ठीक है। यानी कि आप देख पा रहे होंगे कि पहले तो हम लोग सीखे कि ग्राफ कितने तरीके से होते हैं, तो ग्राफ दो तरीके से खींचा जाता है। हम लोग को दो तरीके का ग्राफ यहाँ पे पढ़ना है, एक डिस्टेंस टाइम और एक वेलोसिटी टाइम, ठीक है। और इसमें हम लोग देख पा रहे होंगे कि डिस्टेंस टाइम और वेलोसिटी टाइम, तो डिस्टेंस टाइम में कितना तरह का ग्राफ बनेगा, दो तरह का ग्राफ। एक का नाम होगा फॉर यूनिफॉर्म स्पीड के लिए और एक होगा नॉन यूनिफॉर्म के स्पीड के लिए। तो अब हम लोग स्पेशल जो टॉपिक पढ़ेंगे वो किसके लिए, distance time graph for uniform speed. ये चीज़ यहाँ लिखकर टॉपिक बना लेंगे, distance time graph for uniform speed. चलिए अब हम लोग पढ़ रहे हैं कि डिस्टेंस टाइम ग्राफ जो होगा यूनिफॉर्म स्पीड के लिए कैसा होगा। तो नाम ही है डिस्टेंस और टाइम, तो डिस्टेंस और टाइम है तो इसके लिए यूनिफॉर्म स्पीड का ग्राफ खींचना है ग्राफ पेपर में अच्छे से ऐसा ग्राफ खींचना है, ठीक है। इसको बोलते हैं एक्स और इसको बोलते हैं एक्स डैश, ठीक है। ऊपर वाले को बोलते हैं वाई और नीचे वाला को बोलते हैं वाई डैश, ठीक है। और ये होता है ज़ीरो, जहाँ पे कटिंग पॉइंट होता है दोनों लाइन का वो होता है ज़ीरो। हम लोग सीख रहे हैं डिस्टेंस टाइम ग्राफ किसके लिए, यूनिफॉर्म के लिए। तो यूनिफॉर्म के लिए कैसे बनता है, यूनिफॉर्म कब होता है, जब इक्वल टाइम में इक्वल डिस्टेंस तय करें, वही ना यूनिफॉर्म होता है। तो यहाँ पे मान लिया कि इधर जो है टाइम दिया हुआ है, इधर टाइम है और ऊपर डिस्टेंस है। ये जो वाई एक्सिस है इधर डिस्टेंस है, इधर मान लिया वन सेकेंड है, इधर टू सेकेंड है, three second, four second, five second, इधर है टू मीटर, फोर मीटर, फिर है बराबर बराबर डिस्टेंस पे, चूँकि आप ग्राफ में बनाएंगे तो इसको बराबर बराबर डिस्टेंस पे बनाएंगे, ठीक है। हम ऐसे ही बता रहे हैं, आप इन चीज़ों को ग्राफ में बिल्कुल बनाइएगा। तो चूँकि हम अभी किस किसका बना रहे हैं, तो पहले वाला का बना रहे हैं, distance time graph for uniform speed के लिए बना रहे हैं। तो सबसे पहले आपको समझना चाहिए कि आखिर ये यूनिफॉर्म स्पीड होता क्या है। तो यूनिफॉर्म स्पीड एक ऐसा स्पीड है जो इक्वल टाइम में अपना इक्वल डिस्टेंस तय करता है। तो जैसे मान लिया कि एक सेकेंड में वो दो मीटर जाता है, तो यहाँ हो गया एक के सामने एक और दो के सामने दो, ठीक है। तो उसी तरीके से दो सेकेंड में कितना जाएगा, तो बिल्कुल चार जाएगा, यानी कि यूनिफॉर्म अपना एक ही रेट से आगे बढ़ेगा। तीन सेकंड में कितना, तो तीन सेकंड में छः जाएगा। चार सेकंड में कितना जाएगा, चार सेकंड में आठ जाएगा। तो आप देख पा रहे होंगे कि इस लाइन को अगर हम लोग मिलाएंगे सीधा, आप बिल्कुल इंच की सहायता से मिलाइएगा, स्केल की सहायता से, तो ये आपको रिप्रेजेंटेशन हो गया distance time graph for uniform speed, ठीक है। ये किसके लिए हो गया, तो distance time graph for uniform speed. चलिए, तो आपको याद रखना होगा कि डिस्टेंस टाइम ग्राफ के लिए यूनिफॉर्म स्पीड में सीधा ग्राफ बनता है, ठीक है। अब चलिए, अब हम लोग अगला टॉपिक देते हैं, distance time graph for non uniform के लिए देखते हैं, ये वाला के लिए। तो टॉपिक बनाएंगे, टॉपिक बनाएंगे यहाँ पे distance time graph for non uniform speed, non uniform speed, यहाँ पे टॉपिक बना लीजिए। बोल रहे हैं distance time graph for non uniform speed. चलिए अब इसमें देखते हैं। तो जैसा कि हम लोगों को अभी भी वही है, क्या है, तो डिस्टेंस टाइम ग्राफ है। तो एक तरफ रहेगा क्या, एक तरफ रहेगा टाइम, एक तरफ रहेगा ऊपर डिस्टेंस। तो यहाँ कर दिए वाई एक्सिस, यहाँ हो जाएगा वाई डैश, यहाँ हो जाएगा एक्स डैश। ये बिल्कुल कॉमन है, ये आपको हर बार करना पड़ेगा, चाहे कोई भी ग्राफ क्यों ना हो। अच्छा, हम इसको डिस्टेंस टाइम क्यों लिखें, क्योंकि यहाँ पे हमें डिस्टेंस टाइम ग्राफ बनाना था। तो एक तरफ डिस्टेंस ले लिए, एक तरफ टाइम ले लिए। अब ज़रा हम वैल्यू वही लेते हैं तो जीरो होता है, यहाँ पे वन सेकेंड का टाइम है, यहाँ टू सेकेंड, यहाँ थ्री सेकेंड, यहाँ फोर सेकेंड, यहाँ फाइव सेकेंड, यहाँ सिक्स सेकेंड। इधर अगर हम यूनिट कितना भी ले सकते हैं, जैसे टेन टेन का भी ले सकते हैं, ten metre, Twenty metre, thirty metre, forty metre, है ना। तो कितना भी हम लोग ले सकते हैं। जैसे मान लिया कि अभी हम लोग किसके लिए बना रहे हैं, डिस्टेंस टाइम ग्राफ जो है ये नॉन यूनिफॉर्म स्पीड के लिए है। और नॉन यूनिफॉर्म क्या होता है कि ये अपना जो टाइमिंग है वो चेंज कर लेता है। जैसे मान लिया कि पहले घंटे में या पहले सेकंड में वो 10 मीटर की दूरी तय करेगा तो अगले टाइम में, अगले सेकंड में वो कहीं ज़्यादा ही कर सकता है, ठीक है। इसको हम लोग नॉन यूनिफॉर्म स्पीड कहते हैं। तो जैसे मान लिया कि अभी यहाँ से कोई पार्टिकल, कोई ऑब्जेक्ट चलना शुरू किया है, ठीक है, पाया गया, ऐसा पाया गया कि वो एक सेकेंड में, पहला सेकेंड में वो फाइव मीटर की डिस्टेंस तय किया, तो फाइव मीटर यहाँ होगा, देख पा रहे होंगे, जीरो और दस के बीच में बिल्कुल पाँच होगा। फिर ऐसा पाया गया कि टू सेकेंड हुआ तो बिल्कुल दस पे गया, पूरा पूरा टेन पे गया, ठीक है। फिर वैसे ही पाया गया कि जैसे ही वो थ्री सेकेंड हुआ ना तो वो अपना थर्टी पे पहुंच गया। देखिए कैसे चेंज हो रहा है। जैसे ही वो तीन सेकेंड का टाइम हुआ तो अब की अचानक से स्पीड बढ़ाकर तीन कर लिया। जैसे ही फोर आया वो और स्पीड बढ़ाया और स्पीड और सिक्सटी तक पहुंच गया। तो सिक्सटी ऑलरेडी ऊपर होगा क्योंकि चालीस है तो पचास होगा, साठ होगा। तो इस तरीके से हम लोग यहाँ पे नॉन यूनिफॉर्म को देख रहे हैं। नॉन यूनिफॉर्म का क्या होता है कि अपना टाइम बढ़ रहा है और कभी-कभी अपना स्पीड जो है बहुत अधिक बढ़ा रहा है। देखिए पहला सेकंड में पाँच के स्पीड था, लेकिन अगले चार सेकंड में वो साठ के स्पीड से भागने लगा। तो ये नॉन यूनिफॉर्म है। और नॉन यूनिफॉर्म का ग्राफ कैसे बनेगा, तो बिल्कुल ऐसे बनेगा, टेढ़ा बनेगा, देख पा रहे होंगे ना। ये किसका ग्राफ है, तो ये नॉन यूनिफॉर्म का ग्राफ है, ठीक है, देख पा रहे होंगे ये नॉन यूनिफॉर्म का ग्राफ है। तो अगर हमें बोलेगा कि non in, distance time graph खींचिए, तो आपके पास ये होना चाहिए कि डिस्टेंस ग्राफ किस केस के लिए, यूनिफॉर्म के लिए कि नॉन यूनिफॉर्म के लिए, क्योंकि दोनों में अलग-अलग होता है। ये है नॉन यूनिफॉर्म के लिए। तो इस तरीके से हम लोग जो पहला था ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन, पहला डिस्टेंस टाइम ग्राफ, इसको हम लोग पूरी तरीके से पढ़ लिए। अब दूसरा है वेलोसिटी टाइम ग्राफ। अब वेलोसिटी टाइम ग्राफ को पढ़ने के लिए इसके भी कुछ टाइप्स होते हैं, तो अब हम लोग पढ़ा, पढ़ा जाए वेलोसिटी टाइम ग्राफ। अब हम लोग पढ़ते हैं क्या, वेलोसिटी टाइम ग्राफ। अब जैसा कि जानते हैं कि डिस्टेंस टाइम ग्राफ जो होता है वो दो तरीके का बनता है, एक यूनिफॉर्म स्पीड के लिए, एक नॉन यूनिफॉर्म स्पीड के लिए। उसी तरीके से हम लोग का जो ये वेलोसिटी टाइम ग्राफ है, तो वेलोसिटी टाइम ग्राफ भी हम लोगों को कितने तरीके से मिलेगा, तो तीन तरीके से। यानी कि वेलोसिटी टाइम जो ग्राफ खींचा जाता है वो तीन तरीके से, तीन केस के लिए खींचा जा, जाता है। पहला केस के लिए तो वेलोसिटी time graph for uniform acceleration. यहाँ पे देखिए एक्सेलरेशन हो गया, यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन, ठीक है। ए डबल सी एन का होता है, ए एक्सेलरेशन ऐसे लिखते हैं ना, एक्सेलरेशन ऐसे लिखते हैं, इसी को शॉर्ट फॉर्म में ऐसे लिखते हैं, ए डबल सी के पावर में एन, एक्सेलरेशन। अच्छा, दूसरा हम लोग खींचेंगे वेलोसिटी टाइम ग्राफ, यानी कि ये भी वेलोसिटी टाइम ग्राफ ही है, लेकिन किसके लिए? For non uniform acceleration, non uniform acceleration, यानी कि ये जो ग्राफ खींचा जा रहा है ये किसके लिए? तो नॉन यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन के लिए। फिर एक तीसरा आता है, वो है velocity time graph, velocity time graph for uniform motion. देखिए यहाँ पे यूनिफॉर्म मोशन है और एक्सेलरेशन, देखिए एक्सेलरेशन और मोशन में अंतर है। क्यों? क्योंकि मोशन तो हम लोग ऐसे भी कोई भी कवर्ड या ट्रैवल डिस्टेंस जो होता है विद रिस्पेक्ट टू टाइम होता है, लेकिन एक्सेलरेशन क्या होता है? Rate of change of velocity in unit time होता है ना acceleration, rate of change of velocity in unit time वो होता है एक्सेलरेशन, ठीक है। तो दोनों में अंतर है, एक्सेलरेशन है एक तरफ यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन और एक तरफ यूनिफॉर्म मोशन, यानी कि वेलोसिटी टाइम ग्राफ जो होता है वो बिल्कुल तीन तरीके से बनता है। वेलोसिटी टाइम ग्राफ किसके लिए? तो यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन के लिए, और एक होता है नॉन यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन के लिए, और एक यूनिफॉर्म मोशन के लिए। तो चलिए हम इन चीज़ों को देखेंगे। तो सबसे पहले टॉपिक बनाएंगे, किसके बारे में पढ़ेंगे हम लोग? तो वेलोसिटी टाइम ग्राफ, यहाँ ई छूट गया था, velocity time graph for uniform acceleration. तो यही बात यहाँ लिखा जाए, velocity time graph for uniform acceleration. चलिए, तो यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन बनेगा तो हम लोग कौन सा ग्राफ कैसा बनेगा, जैसा कि जानते हैं ये एक एक्सिस ले लेते हैं हम लोग, इसका नाम होता है एक्स, इसका नाम होता है एक्स डैश, ठीक है, इसका वाई होता है, इसका होता है वाई डैश, ठीक है, यहाँ तक तो क्लियर है। अब यहाँ पे हम लोग कुछ नहीं तो यहाँ पे जीरो, और इधर क्या है, इधर टाइम है, और इधर क्या है, इधर वेलोसिटी है। वेलोसिटी किसमें वेलोसिटी है, तो मीटर पर सेकंड में, और टाइम किसमें है, तो सेकंड में मान लिया जाए कि इधर है, जैसे one second, two second, three second, four second, five, six, seven, eight, done. इधर अगर हम लोग मान लिया जाए मीटर पर सेकेंड तो five metre per second, ten metre per second, fifteen metre per second, twenty, distance equal लेना है ट्वेंटी फाइव, ठीक है।
अब एक तरफ वेलोसिटी है, इधर वेलोसिटी है ऊपर की तरफ, इधर टाइम है। अब हमको किस केस के लिए काम करना है, तो पहला केस पढ़ रहे हैं यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन। यूनिफॉर्म का मतलब क्या होता है, तो हम लोग बार बार बोले हैं कि इक्वल टाइम में इक्वल डिस्टेंस या इक्वल वेलोसिटी लेगा, तब हम उसको बोलेंगे uniform acceleration. Change in velocity in unit time. तो अगर मान लिया जाए कि जीरो जब रहेगा, पार्टिकल जब जीरो सेकेंड पे रहेगा तो उसका कितना होगा, जीरो। अगर मान लिया कि एक सेकेंड में वो पाँच मीटर पर सेकेंड की वेलोसिटी प्राप्त करता है और दो सेकेंड में दस, तीन सेकेंड में पंद्रह, चार सेकेंड में बीस, तो इस तरीके से अगर प्राप्त करेगा, देखिए चार सेकंड में बीस के सामने, तीन सेकंड में पंद्रह के सामने, दो सेकंड में दस के सामने, तो इस तरीके से जो स्ट्रेट लाइन ग्राफ आएगा, स्ट्रेट लाइन बिल्कुल इंच से आप मिलाएंगे तो स्ट्रेट लाइन ग्राफ जो मिलेगा वही कहलाता है वेलोसिटी टाइम ग्राफ फॉर किसके लिए, यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन के लिए। तो आप बिल्कुल डाइवर्ट नहीं हुई है कि सर ये वाला और ये वाला जो पहले बनाए थे दोनों तो सेम मिल गया। हाँ बिल्कुल मिलेगा। क्यों? क्योंकि यहाँ भी तो यूनिफॉर्म स्पीड था कि, लेकिन यहाँ पे ग्राफ देखिए डिस्टेंस टाइम है, डिस्टेंस टाइम ग्राफ देखकर भी पता चल रहा है। तो ये दोनों में काफ़ी अंतर है। हालांकि ग्राफ भले एक तरीके का आया है, लेकिन ये डिस्टेंस टाइम का है और ये आपको देख पा रहे हो वेलोसिटी टाइम का है, है ना। तो इस तरीके से हम लोग इसका फर्स्ट केस को पढ़े, velocity time graph for uniform acceleration. अब हम लोग पढ़ेंगे velocity time graph for non uniform acceleration, कि नॉन यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन के लिए क्या होगा। तो अब हम लोग यहाँ पे टॉपिक देंगे, लिखेंगे ये पहला वाला तो पढ़ लिए, इसका ग्राफ देख लिए। अब दूसरा वाला क्या है, velocity time graph, velocity time graph for non uniform acceleration. तो यहाँ पे लिखेंगे velocity time graph for non uniform acceleration. अब जरा देखते हैं नॉन यूनिफॉर्म के लिए क्या होता है। जैसे मान लिया कि एक ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है, यहाँ एक्स है, यहाँ एक्स डैश है, यहाँ वाई है, यहाँ वाई डैश है। यहाँ पे तो जीरो होता है। यहाँ पे जैसा कि हम लोग देख रहे हैं, इधर टाइम लेना है और टाइम हम बिल्कुल सेकंड में लिए हैं। यहाँ पे वेलोसिटी लेना है, वेलोसिटी टाइम है तो वेलोसिटी लेना है, ऊपर की तरफ वेलोसिटी लिए हैं किस में, तो मीटर पर सेकंड में, ठीक है। अब इधर जो सेकंड लिए हैं हम टू टू के बेसिस पे भी ले सकते हैं, लेकिन बराबर लेना होगा। दो लिए तो दो चार लेना होगा, छः सेकेंड, आठ सेकेंड, दस सेकेंड, बारह सेकेंड, ऐसे भी ले सकते हैं। इधर आप ले सकते हैं ten metre per second, twenty metre per second, thirty metre per second, जितना भी मन ले सकता है। हम लोग ग्राफिक ग्राफ बनाने के लिए ऐसा करते हैं, ठीक है।
दस, बीस, तीस, सॉरी यहाँ चालीस, यहाँ पचास, ठीक है। आप चीज़ों को देख पा रहे होंगे अच्छे से। तो अभी हम लोग जो खींचना है वो वेलोसिटी टाइम का ग्राफ नॉन यूनिफॉर्म के लिए काम करना है। नॉन यूनिफॉर्म क्या होता है, मान लिया कि कोई भी ऑब्जेक्ट यहाँ से चलना स्टार्ट हुआ, ठीक है, तो पहले टू सेकेंड में वो टेन मीटर, टेन मीटर नहीं, आ, पहले टू सेकेंड में वो थर्टी, मान लिया जाए कि थर्टी मीटर पर सेकेंड का वेलोसिटी प्राप्त किया। फिर जैसे ही अगला फोर सेकेंड आता है वो बिल्कुल टेन पे चला आता है, ठीक है। फिर अगला सिक्स सेकेंड होता है तो इस बार ट्वेंटी पे चला आता है। फिर अगला जो एट सेकेंड आता है वो बिल्कुल जीरो पे आ जाता है, यानी कि ग्राफ को टच करने लगता है। अगला जो एट सेकेंड है वो फिर से थर्टी आ जाता है या फिर फोर्टी चला जाता है, कुछ भी हो सकता है। तो इस तरीके से आप देखिए तो सब ग्राफ को मिलाइए, तो पहले ये वाला को ये से मिलाएंगे, देख पा रहे होंगे। फिर यहाँ से ग्राफ यहाँ आया, फिर यहाँ से फिर ऊपर चढ़ा होगा, फिर यहाँ से बिल्कुल जीरो पे आ गया और फिर यहाँ से डायरेक्ट ऊपर चढ़ गया। तो हम इसको बोलते हैं कि कौन सा ग्राफ ये बन रहा है, तो ये ग्राफ बन रहा है वेलोसिटी टाइम ग्राफ फॉर किसके लिए, तो नॉन यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन के लिए ये ग्राफ है, ठीक है। ये नॉन यूनिफॉर्म के लिए ग्राफ है, किसके किसके बीच, तो वेलोसिटी और टाइम के बीच। तो आप बिल्कुल ग्राफ को याद कर लीजिएगा, ग्राफ हमारे लिए बहुत काम का है, क्योंकि जो हम लोग पढ़ेंगे आगे तो ग्राफ से ही हम लोग कुछ फार्मूला भी प्रूव करने वाले हैं, ठीक है। तो इसके लिए चलिए एक और केस बच गया है, वो कौन सा केस, तो वो थर्ड वाला केस दिखाते हैं कौन सा केस है। जैसा कि वेलोसिटी टाइम में हम लोग दो ठो पढ़ लिए, अब तीसरा velocity time graph for uniform motion, ठीक है। तो यूनिफॉर्म मोशन के लिए अब वेलोसिटी टाइम का ग्राफ कैसा होगा, तो यहाँ पे लिखिएगा, टॉपिक बनाएंगे velocity time graph for uniform motion, for uniform motion. चलिए अब इसके इसके बीच के ग्राफ देखते हैं कि कैसा होता है। ये एक्स डैश, ये वाई डैश, ये ऊपर वाई, यहाँ पे एक्स, ठीक है। यहाँ जीरो से स्टार्ट हो रहा है। अब यहाँ पे हम लोग टाइम इधर लेना है तो इधर आप टाइम ले लीजिए, किसमें, तो सेकंड में। इधर आपको वेलोसिटी लेना है, ऊपर वेलोसिटी ले लीजिए, किसमें वेलोसिटी लेना है, मीटर पर सेकंड में, ठीक है। अब ज़रा टाइम का बात कर लेते हैं तो कुछ भी ले सकते हैं, one two three four, five, six. अब यहाँ पे किसके लिए का, काम कर रहे हैं? यूनिफॉर्म मोशन के लिए। यहाँ पे हम बात कर रहे हैं पाँच metre per second, ten metre per second, fifteen metre per second, twenty metre per second, twenty five metre per second. अब इस केस में ऐसा पाया गया कि जैसे ही टाइम स्टार्ट ही नहीं हुआ, यानी कि जीरो सेकेंड से उसका स्टार्ट हुआ टाइमिंग, लेकिन उसका स्पीड कितना था, यानी जैसे ही टाइम स्टार्ट हुआ कि वो पंद्रह का स्पीड पकड़ लिया, और पंद्रह का स्पीड जो पकड़ा तो एक सेकेंड के बाद बीतने पे भी पंद्रह ही सेकेंड रहा, दूसरा सेकेंड बीतने के बाद भी पंद्रह ही सेकेंड रहा, तीसरा सेकेंड बीतने के बाद पंद्रह ही स्पीड रह रहा भाई, चार सेकेंड बीतने के बाद उसका पंद्रह ही स्पीड रह रहा है, पाँचवें सेकेंड बीतने के बाद उसका स्पीड पंद्रह ही रह रहा है। यानी कि आप देख पा रहे होंगे कि टाइम हमेशा बढ़ते जा रहा है, लेकिन उसका स्पीड, उसका वेलोसिटी बदल नहीं रहा है। यानी कि आप देख पा रहे बिल्कुल स्ट्रेट ग्राफ बनता है। और ये ग्राफ किसका बनेगा? ये ग्राफ बन जाएगा velocity time graph for uniform motion. तो आज हम लोग टोटली पांच तरह का ग्राफ देखे और इन ग्राफ को आप बिल्कुल रिप्रेजेंट कर लीजिएगा ग्राफ कॉपी में, क्योंकि वहाँ पे क्लियर बनेगा पेंसिल की सहायता से। और जो ग्राफ को आप बीच में रिप्रेजेंट करेंगे उसको थोड़ा सा कलरफुल बना दीजिएगा, यानी कि उसको मोटा लाइन से दिखाइएगा। जैसे इसके बीच का वेलोसिटी टाइम ग्राफ के बीच ये आया नॉन यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन, तो इसको थोड़ा सा मोटे लाइन से दिखा दिए ताकि देखने में अच्छा लगेगा। ये किसके लिए है? तो velocity time graph for uniform motion के लिए। तो कुल मिलाकर हम यहाँ पे पांच ग्राफ को आज रिप्रेजेंट किए ग्राफ में मोशन को लेकर। तो इस तरीके से हम लोग आज के क्लास को यहाँ तक ख़त्म करते हैं और फिर मिलते हैं अगले क्लास में, और यहाँ पे अगले क्लास में कुछ आगे की बात सीखेंगे। धन्यवाद।